नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand को सूखाग्रस्त घोषित करे सरकार। Jharkhand प्रदेश भाजपा किसान मोर्चा के पदाधिकारियों, जिला अध्यक्षों व जिला प्रभारियों की बैठक में राज्य में 50 प्रतिशत से भी कम वर्षा होने की स्थिति पर चर्चा हुई। इससे किसानों को होने वाले नुकसान पर चिंता जताई गई। मोर्चा ने राज्य सरकार से सभी जिलों में सूखाग्रस्त घोषित करने के लिए ज्ञापन देने का निर्णय लिया है। मांग न मानने पर आंदोलन करने का भी निर्णय लिया गया। बता दें, बैठक में मोर्चा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष जगन्नाथ ठाकुर ने कहा है कि राज्य में सूखे के हालात हैं। राज्य सरकार सूबे को शीघ्र सूखाग्रस्त घोषित करे एवं किसानों को उनकी पैदावार के नुकसान का आकलन कर मुआवजा दे। बैठक को प्रदेश भाजपा किसान मोर्चा अध्यक्ष पवन साहू ने विगत संगठनिक कार्य की जानकारी दी। उन्होंने राज्य में कम बारिश की स्थिति पर चिंता जताते हुए 21 जुलाई को सभी जिला अधिकारियों को जिले में सूखाग्रस्त घोषित करने के लिए ज्ञापन देने की बात कही। उन्होंने कहा कि सरकार यदि सुखाड़ पर अपनी स्थिति स्पष्ट नहीं करती है तो 25 जुलाई को राज्य को सूखाग्रस्त घोषित करने को लेकर सभी जिला मुख्यालय पर किसान मोर्चा कार्यकर्ताओं द्वारा धरना प्रदर्शन करने की बात कही। उर्दू शब्द जोड़े गए स्कूल के हेडमास्टर के विरुद्ध होगी कार्रवाई। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव राजेश शर्मा ने स्कूलों के नाम में उर्दू शब्द जोड़ने तथा वहां शुक्रवार को अवकाश दिए जाने के मामले में सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी और जिला शिक्षा अधीक्षकों को सख्त आदेश दिया है। उन्होंने मंगलवार को सभी जिलों की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में कहा है कि यह अत्यंत गंभीर मामला है। ऐसे सभी स्कूलों के प्रधानाध्यापकों या प्रभारी शिक्षकों के विरुद्ध अनुशासनिक कार्रवाई की जाए। शिक्षा सचिव ने जिला पदाधिकारियों के उन स्कूलों के विद्यालय प्रबंधन समिति को भंग करने के भी निर्देश दिए जहां ऐसा किया गया है। Jharkhand में पहली से सातवीं तक के फेल स्टूडेंट भी अगली क्लास में जाएंगे। पहली से सातवीं तक के वैसे छात्र छात्राएं जिन्होंने परीक्षा नहीं दी थी या परीक्षा देने के बाद फेल हो गए थे, उन्हें भी अगली क्लास में प्रोन्नत किया जाएगा। इसके लिए शिक्षा परियोजना परिषद ने सभी जिलों को निर्देश दे दिया है। पहली से सातवीं कक्षा तक की वार्षिक परीक्षा 6 से 15 जून तक हुई थी। परीक्षा का रिजल्ट सभी स्कूलों में जारी कर दिया गया है। बता दें, कई जिलों ने शिक्षा विभाग से पूछा था कि जो छात्र छात्राएं इस परीक्षा में किन्हीं कारणों से शामिल नहीं हो सके या फिर परीक्षा में फेल कर गए हैं, उनका अगली क्लास में नामांकन लिया जाएगा या नहीं। जेएमएम नेता पंकज मिश्रा गिरफ्तार, 8 जुलाई के बाद हाजिर होना था। ईडी ने मंगलवार को जेएमएम नेता पंकज मिश्रा को पूछताछ के बाद गिरफ्तार कर लिया है। पंकज मिश्रा पर टेंडर मैनेज करने से संबंधित मामले में मनी लॉन्ड्रिंग का आरोप लगा है। बता दें कि गत 8 जुलाई 2022 को छापेमारी के बाद Ranchi स्थित ईडी ऑफिस में हाजिर होने का निर्देश दिया था।
इसी के तहत आज सुबह ईडी ऑफिस आए, जहां घंटों पूछताछ के बाद उन्हें गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तारी के बाद उन्हें कोरोना जांच के लिए सदर अस्पताल ले जाया गया, फिर वहां से कोतवाली थाना लाया गया। मालूम हो कि टेंडर विवाद में दर्ज मामले को लेकर 8 जुलाई 2022 को ईडी ने पंकज मिश्रा सहित 18 लोगों के ठिकाने पर छापेमारी मारा था। Jharkhand में तेजी से ठीक हो रहे कोरोना मरीज। Jharkhand में कोरोना का संक्रमण लगातार बढ़ रहा है। हालांकि राहत की बात यह भी है कि भले ही राज्य में इसका संक्रमण दर तीसरी लहर की तरह ही अधिक हो, लेकिन इस बार मरीज अधिक तेजी से ठीक भी हो रहे हैं। Jharkhand में पिछले 18 दिनों में मिले नए केस तथा स्वस्थ हुए मरीजों की संख्या इसकी पुष्टि करती है। सबसे अच्छी बात यह है कि इस दौरान सिर्फ पाँच वैसे मरीजों की जान गई है जो वृद्ध थे तथा अन्य गंभीर बीमारियों से जूझ रहे थे। बता दें, Jharkhand में एक जुलाई से अब तक 1950 नए केस मिले हैं, जबकि बारह सौ उनचालीस मरीज ठीक भी हुए। इस तरह लगभग चौंसठ प्रतिशत मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। रिया तिर्की और सीएम Hemant की मुलाकात, Jharkhand में बनेगा आर्ट गैलरी। Jharkhand सरकार प्रतिभावान चित्रकारों की पेंटिंग संजोने के लिए आर्ट गैलरी का निर्माण कराएगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मंगलवार को फेमिना मिस इंडिया 2022 के ग्रैंड फिनाले में Jharkhand का प्रतिनिधित्व करने वाली रिया तिर्की से मुलाकात के क्रम में यह घोषणा की। मुख्यमंत्री ने इस प्रतिष्ठित प्रतियोगिता में मुकाम हासिल करने के लिए उन्हें बधाई दी और मोमेंटो एवं अंगवस्त्र ओढ़ाकर सम्मानित भी किया। मुख्यमंत्री ने कहा है कि आप Jharkhand की पहली आदिवासी बेटी हैं जिन्होंने अपनी प्रतिभा, लगन और मेहनत की बदौलत फेमिना मिस इंडिया 2022 के ग्रैंड फिनाले तक का सफर तय किया। पूरी प्रतियोगिता में आपका बेहतरीन प्रदर्शन रहा। मंगलवार को सत्तर हजार कांवरियों ने किया जलार्पण। मंगलवार को बाबा मंदिर में जलार्पण करने आए कांवरियों की कम भीड़ देखी गई। शीघ्र दर्शन कूपन की व्यवस्था जारी रहने के कारण कांवरियों को जलार्पण में काफ़ी सुविधा मिली। बेहतर व्यवस्था के तहत शाम सात बजे तक करीब सत्तर हजार कांवरियों ने जलार्पण किए। वहीं इक्कीस सौ उनतीस भक्तों ने शीघ्र दर्शनम कूपन लेकर जलार्पण किया। तय समय सुबह के करीब तीन बजकर पाँच मिनट पर बाबा मंदिर का पट खोला गया। बता दें, चली आ रही परंपरा के अनुसार सबसे पहले मां काली की पूजा संपन्न कराने के बाद बाबा पुजारी विद्यानंद झा ने बाबा भोलेनाथ का 20 मिनटों तक कांचा जल पूजा को संपन्न कराया। उसके बाद पुजारी श्री झा ने सरदारी पूजा प्रारंभ की। षोडशोपचार विधि से करीब 45 मिनटों तक पूजा करने के बाद सुबह चार बजे आम भक्तों के लिए अर्घा के माध्यम से जलार्पण प्रारंभ कराया गया।
Ranchi में कृषि मंत्री ने पेट क्लिनिक का किया उद्घाटन। राज्य के पशुपालकों को अब अपने पशुओं के स्वास्थ्य की देखभाल के लिए परेशान होने की जरूरत नहीं है। अब उनके इस फिक्र को दूर करेगा राज्य सरकार द्वारा संचालित पेट क्लिनिक। बता दें, राज्य सरकार के इस पेट क्लिनिक का Ranchi में शुभारंभ किया गया। इसका उद्घाटन कृषि मंत्री बादल ने किया। कृषि मंत्री द्वारा हटिया के हेसांग में बने पशुपालन निदेशालय भवन में इसका शुभारंभ किया गया। यह क्लिनिक 24 घंटे सातों दिन काम करेगा। इस दौरान उन्होंने पशुपालन की गतिविधियों से पशुपालकों, जनप्रतिनिधियों आदि को अवगत कराने के लिए एक कार्यशाला का भी उद्घाटन किया। उन्होंने कहा कि पशुपालकों को 24 घंटे सातों दिन चिकित्सा सुविधा उपलब्ध कराने के लिए तत्काल जिला पशुपालन कार्यालय Ranchi में पेट क्लिनिक की सेवा प्रारंभ की गई। पूजा सिंघल की जमानत पर 26 जुलाई को सुनवाई। मनरेगा घोटाला मामले में निलंबित आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल की जमानत याचिका पर ईडी की विशेष अदालत में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान पूजा सिंघल के वकील विश्वजीत मुखर्जी की ओर से कोर्ट से ईडी द्वारा दाखिल चार्जशीट की सर्टिफाइड कॉपी की मांग की गई। इसके बाद ईडी कोर्ट ने सुनवाई की अगली तारीख मुकर्रर कर दी है। बता दें, अब अगली सुनवाई 26 जुलाई को होगी। Jharkhand में डेयरी उद्योग के मामले में Ranchi अव्वल। Ranchi के सांसद संजय सेठ के Jharkhand में डेयरी उद्योग को लेकर लोकसभा में उठाए सवाल के जवाब में केंद्रीय मत्स्य पशुपालन एवं डेयरी विकास मंत्री श्री पुरुषोत्तम रूपलाल ने कहा है कि Jharkhand में दूध उत्पादकों की संख्या में बढ़ोतरी हुई है। जून 2022 तक पूरे Jharkhand में सबसे अधिक दूध उत्पादक Ranchi जिला में है। इस जिले में इकहत्तर सौ अट्ठाईस दूध उत्पादक इससे जुड़े व्यवसाय कर रहे हैं। झामुमो ने कहा, जीएसटी का मतलब जीने के लिए सांसों पर टैक्स। Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने जीएसटी के नए प्रावधानों को लेकर केंद्र सरकार की घेराबंदी की है। केंद्रीय समिति सदस्य सुप्रियो भट्टाचार्य ने सवाल उठाया है कि क्या इसलिए जीएसटी लागू किया गया था? पठन पाठन सामग्री, रोटी से लेकर हर चीज पर टैक्स लगाया गया है। मध्यम वर्ग पर टैक्स का भार डाला जा रहा है। 25 किलो तक चावल का पैकेट लेने और 10 किलो के आटा पर टैक्स देना पड़ेगा, लेकिन 50 किलो लेने पर टैक्स नहीं लगेगा। यानी बड़े लोगों के लिए टैक्स से छूट और छोटे लोगों के लिए टैक्स की मार का प्राविधान केंद्र सरकार ने लिया है। बता दें, एक लीटर तेल पर टैक्स लगाया गया है, लेकिन 15 लीटर तेल देने पर टैक्स नहीं लगेगा। जीएसटी का नाम दिया गया वन नेशन वन टैक्स, इसके पाँच स्लैब बनाए गए। यह कैसा वन नेशन वन टैक्स है? क्या इसलिए सरकार का गठन हुआ था? अरूप चटर्जी को Jharkhand हाई कोर्ट से आंतरिक जमानत। बिहार के पूर्व डीजीपी गुप्तेश्वर पांडे के दामाद से रंगदारी मांगने के आरोप में गिरफ्तार टीवी चैनल news 11 भारत के मालिक अरूप चटर्जी को Jharkhand हाई कोर्ट से अंतरिम जमानत मिल गई है। बता दें, Jharkhand हाई कोर्ट ने पचास हजार की बेल बॉन्ड पर उन्हें जमानत पर रिहा करने का निर्देश दिया। मंगलवार को जस्टिस एस के द्विवेदी की अदालत में इस मामले में सुनवाई हुई।
आईएएस पूजा मामले में अभिषेक झा व तीन बड़े अफसरों पर संकट। भ्रष्टाचार के आरोप में जेल में बंद आईएएस पूजा सिंघल से जुड़ी मनी लॉन्ड्रिंग मामले में प्रवर्तन निदेशालय की विशेष अदालत ने ईडी की ओर से दाखिल चार्जशीट पर संज्ञान लिया है। साथ ही अदालत ने मामले में चार्जशीट पर चार आरोपियों को समन जारी किया गया। इसमें पूजा सिंघल के पति अभिषेक झा, खूंटी जिला परिषद के तत्कालीन सहायक अभियंता राजेंद्र जैन, कार्यपालक अभियंता जय किशोर चौधरी एवं सहायक अभियंता शशि प्रकाश शामिल हैं। दो नाबालिग लड़कियों को रांची आरपीएफ ने बेचने से बचाया। रांची रेलवे स्टेशन पर आरपीएफ और नन्हे फिरस्ते की टीम ने दो नाबालिग लड़कियों को बेचे जा रहे आरोपी को धर दबोचा है। लड़कियाँ स्टेशन के मुख्य द्वार पर खड़ी थी। संदेह होने पर दोनों लड़कियों से आरपीएफ ने पूछताछ की। पूछताछ में बताया कि एक लड़की बंदगांव और दूसरी रनिया सोड़े खूंटी की रहने वाली है। उन्होंने बताया कि उसे घरेलू काम के लिए दिल्ली ले जाया जा रहा है। संबंधित व्यक्ति सबन डांग, जो सिमडेगा का रहने वाला है, वह दिल्ली काम दिलाने के लिए ले जा रहा था। Jharkhand के सभी गौशालाओं में पशु चिकित्सक होंगे नियुक्त। Jharkhand में 600 पशु चिकित्सक हैं, लेकिन प्रदेश की गौशालाओं में इनकी सेवाओं का कोई लाभ नहीं मिल रहा। 500 से ज़्यादा गोवंश की गौशाला में कम से कम एक पशु चिकित्सक की नियुक्ति अनिवार्य की जाए। बता दें, यह मसला Jharkhand प्रादेशिक गौशाला संघ की बैठक में संघ के सदस्यों ने रखी। इस अवसर पर पशुपालन निदेशक शशि प्रकाश झा ने आश्वासन दिया है कि पशुपालन डॉक्टर राज्य की सभी गौशालाओं में नियुक्त किए जाएँगे। उन्होंने आश्वासन दिया, गौ सेवा आयोग बकाया गौ खुराकी की रकम जल्द से जल्द गौशाला को देगा। वहीं गौ सेवा आयोग के द्वारा दस गौशालाओं को जल्द एंबुलेंस प्रदान किया जाएगा। Jharkhand में दो सौ सड़सठ उद्योगों पर हुई कार्रवाई। Jharkhand में पर्यावरण को नुकसान पहुँचाने वाले दो सौ सड़सठ उद्योगों पर क्षतिपूर्ति की कार्रवाई की गई है। पर्यावरण संरक्षण बेहतर तरीके से हो, प्रदूषण का स्तर कम हो, इसके लिए भारत सरकार कई अलग अलग क्षेत्रों में लगातार काम कर रही है। उक्त आशय की जानकारी केंद्रीय पर्यावरण एवं वन मंत्री भूपेंद्र यादव ने सोमवार को लोकसभा में प्रश्नकाल के दौरान दी। सरकार बहरी हो चुकी है लोबिन हेम्ब्रम। जेएमएम के वरिष्ठ विधायक लोबिन हेम्ब्रम एक बार फिर अपनी ही सरकार पर गरजते नजर आए। बता दें, लोबिन ने कई मुद्दे पर बेबाक टिप्पणी की है। Jharkhand में सीएनटी एसपीटी एक्ट पर उन्होंने कहा है कि इसका सही तरह से पालन नहीं किया जा रहा, खुलेआम जमीनों की लूट हो रही है। बातचीत के दौरान राष्ट्रपति पद के लिए द्रौपदी मुर्मू को समर्थन देने को उन्होंने सही ठहराया, लेकिन कांग्रेस के साथ बनती दूरी को लेकर कहा कि कांग्रेस के साथ आगे कैसे बढ़ना है या टकराहट कहां आ रही है, इस पर पार्टी के वरिष्ठ नेताओं को मिल बैठकर बात करनी चाहिए।
कोडरमा नाव हादसा में सभी आठ शव निकाल लिए गए। नाव हादसे में डूबे सभी आठ लोगों के शव निकाल लिए गए हैं। एनडीआरएफ की टीम इसके लिए छत्तीस घंटे तक लगी रही। हादसे के तीसरे दिन बाकी बचे दो बच्चों के भी शव मिल गए हैं। बता दें, राष्ट्रपति चुनाव के बाद लौटी केंद्रीय राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी ने मृतकों के परिजनों से मुलाकात की। उन्होंने कहा कि जल्द ही क्षेत्र में एनडीआरएफ की समानांतर टीम बनाई जाएगी। बता दें कि रविवार को कोडरमा के पंचखेरो डैम में नाव डूबने की दुर्घटना हुई थी। इस नाव पर कुल दस लोग सवार थे। पंकज मिश्रा की गिरफ्तारी पर भाजपा ने दी प्रतिक्रिया। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा की गिरफ्तारी पर भाजपा ने तीखी प्रतिक्रिया दी है। पूर्व मुख्यमंत्री सह भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि वह मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को शुरू से आगाह कर रहे थे कि साहेबगंज में बालू पत्थर जमीन की लूट विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा के संरक्षण और सहभागिता में चल रही है, पर सभी की मौन स्वीकृति रही। गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे ने प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि वही हुआ जिसका डर था, पंकज भाग नहीं पाए, आखिर ईडी ने माइनिंग घोटाले में पकड़ लिया। निशिकांत दुबे ने कहा कि लगता है कि अब भ्रष्टाचार का दरवाजा टूटेगा। फर्जी जज बनकर नौकरी दिलाने के नाम पर ठगी करने वाला गिरफ्तार। Jharkhand के जगन्नाथपुर थाने की पुलिस ने फर्जी जज व तांत्रिक बनकर दर्जनों लोगों से लाखों की ठगी करने वाले एक ठग को मंगलवार को गिरफ्तार किया। गिरफ्तार ठग अतुल शर्मा मूल रूप से राजस्थान का रहने वाला है। वर्तमान में वह जगन्नाथपुर के लटमा में किराए के मकान में रह रहा था। बताया जा रहा है कि आरोपी अतुल ने रांची हाई कोर्ट में क्लर्क की नौकरी देने के नाम पर दर्जनों से ज़्यादा लोगों को ठगी का शिकार बनाया। पुलिस के अनुसार आरोपी के खिलाफ जगन्नाथपुर थाने में ठगी की शिकायत दर्ज हुई थी। राजधानी के 1008 परिवारों को ई लॉटरी के जरिए आवास आवंटित। राजधानी के धुर्वा स्थित आनी में लाइट हाउस प्रोजेक्ट के तहत बन रहे 1008 फ्लैटों का मंगलवार को ई लॉटरी के जरिए आवंटन किया गया। रांची विश्वविद्यालय स्थित स्वर्ण जयंती दीक्षांत मंडप में इस लॉटरी का आयोजन किया गया था। सुबह नौ बजे से ही निबंधन के लिए लोग कतारबद्ध होना शुरू हो गए। वहीं दोपहर साढ़े बारह बजे तक निबंधन के बाद लॉटरी की प्रक्रिया शुरू की गई। इस आवासों के लिए रांची के कुल पंद्रह सौ इक्कीस लोगों ने आवेदन दिया था, जिसमें से तेरह सौ दो योग्य आवेदन पाए गए। वहीं इनमें से ग्यारह सौ उन्नीस उपस्थित हुए, जिनके बीच आवासों का आवंटन हुआ। सरकारी विद्यालय अवकाश मुद्दे पर आयोग ने मुख्य सचिव से 10 दिन में मांगी रिपोर्ट। राज्य के विभिन्न सरकारी स्कूलों में अवकाश के चल रहे मुद्दे पर राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने मुख्य सचिव सुखदेव सिंह को पत्र लिखकर 10 दिन में रिपोर्ट मांगी है।
आयोग के अध्यक्ष प्रियंक कानूनगो ने मुख्य सचिव से गढ़वा समेत राज्य में कई जगहों के स्कूलों में साप्ताहिक अवकाश रविवार की जगह शुक्रवार करने पर स्थिति स्पष्ट करने को कहा। उन्होंने पत्र में लिखा है कि किस आदेश के तहत यह काम किया जा रहा है, पूरे प्रकरण की जांच कर आयोग को 10 दिन में रिपोर्ट भेजी जाए। ओरमांझी से बोकारो एक्सप्रेसवे का काम जल्द शुरू होगा। ओरमांझी गोला बोकारो एक्सप्रेसवे का काम जल्द शुरू होगा। टेंडर निपटारा के बाद भू अर्जन की प्रक्रिया की जा रही है। भू अर्जन 80 प्रतिशत हो जाने के बाद इस पर काम शुरू कराया जाएगा। काम शुरू कराने के पहले संबंधित कंपनियों के साथ डेट ऑफ अपॉइंटमेंट पर एग्रीमेंट होगा, यानी उक्त तिथि से कंपनियां काम शुरू कर देगी। इसके पहले मिट्टी टेस्ट आदि का काम किया जाएगा। मनरेगा कर्मी विधानसभा का करेंगे घेराव। राज्य में मनरेगा के तहत कार्यरत कर्मियों की नाराजगी एक बार फिर से सामने आ रही है। इस बार की नाराजगी कुछ ऐसी है कि मनरेगा कर्मी चौदह सालों से लंबित अपनी मांगों को लेकर विधानसभा का घेराव करने की तैयारी में हैं। Jharkhand राज्य मनरेगा कर्मचारी संघ के मुताबिक चौदह सालों से उनके हित से जुड़ी मांगों को पूरा करने से सरकार बचती रही है। ऐसे में एक बार फिर आंदोलन का रुख अपनाया जाएगा। इसकी तैयारी और रूपरेखा तैयार कर ली गई है। बता दें, अपनी मांगों के लिए Jharkhand राज्य मनरेगा कर्मचारी संघ एक अगस्त को विधानसभा का घेराव और आठ अगस्त को ग्रामीण विकास मंत्री के आवास का घेराव करने का फैसला लिया है। जेबीवीएनएल का डीवीसी के पास चार हजार करोड़ का बकाया। डीवीसी, एनटीपीसी, पीटीसी जैसी कंपनियों का बकाया चुकाने के लिए Jharkhand बिजली वितरण निगम लिमिटेड छह हजार करोड़ रुपए का लोन लेगा। यह लोन भारत सरकार के इलेक्ट्रिसिटी रूल्स 2022 के तहत लिया जाएगा। आपको बता दें कि डीवीसी Jharkhand समेत आठ राज्यों को बिजली देता है, लेकिन Jharkhand को छोड़कर सभी जिलों के लोग समय पर सौ फीसदी भुगतान करते हैं। वहीं डीवीसी के चेयरमैन ने बताया है कि राज्य सरकार पर ही कंपनी का चार हजार करोड़ रुपए बकाया है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें Jharkhandi news फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूले।